ज्ञान का दीपक गुरु जलाते हैं, ज्ञान का दीपक गुरु जलाते हैं, अंधियारा अज्ञान मिटाते हैं, विद्या रूपी धन देकर प्रगति मार्ग पर हमें बढ़ाते हैं, हमें बढ़ाते हैं। Happy Teacher's Day to all. सभी को शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों, क्या आपको पता है Teacher's Day कब और क्यों मनाया जाता है? Teacher's Day हर साल 5 सितंबर को मनाया जाता है। डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी का इस दिन जन्म हुआ था और वे एक महान शिक्षक थे और उनके जन्मदिन को हम लोग एज ए Teacher's Day, शिक्षक दिवस के रूप में मनाते हैं। अब बात आती है Teacher's Day सबसे पहले कब मनाया गया और इसकी शुरुआत कैसे हुई। बात है उन्नीस सौ बासठ की, जब डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी भारत के दूसरे राष्ट्रपति बने और तब इनके कुछ विद्यार्थी इनके पास गए और इनसे रिक्वेस्ट की कि हम लोग आपका birthday as a special day Radhakrishnan day के रूप में मनाना चाहते हैं। तब इन्होंने उनको सजेस्ट किया कि तुम राधाकृष्णन डे ना मना के तुम एज ए Teacher's Day मेरे जन्मदिन को मना सकते हो। और बस फिर क्या था, उन्नीस सौ बासठ में पहला Teacher's Day मनाया गया और तब से हर साल 5 सितंबर को Teacher's Day मनाया जाने लगा। डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी का मानना था कि टीचर्स का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन, सहयोग है सोसाइटी को बनाने में और डेवलप करने में। चलिए दोस्तों, अब डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी के बारे में जानते हैं। इनका जन्म 5 सितंबर 1888 तिरुटानी, मद्रास प्रेसिडेंसी, इंडिया में हुआ। Nationality Indian, father mister Sarvepalli Veeraswamy. इनके फादर चाहते थे कि ये एक पुजारी बने। Mother miss Sarvepalli Sita. Education Voorhees college Vellore and Madras college से हुई है। Profession philosopher, professor, politician and book writer. Doctor Sarvepalli Radhakrishnan ji graduation complete करने के बाद टीचर बने। Chennai Presidency College and Calcutta University में पढ़ाया। कलकत्ता यूनिवर्सिटी में 1921 से 1932 तक पढ़ाया। ये वाइस चांसलर भी रहे हैं Andhra University and Banaras Hindu University में। मैनचेस्टर कॉलेज में एक साल पढ़ाया as a lecturer. Oxford University में ये स्पेल्डिंग प्रोफेसर रहे of Eastern Religion and Ethics 1936 से उन्नीस सौ बावन। उसके बाद ये पॉलिटिक्स में आए। 13 मई उन्नीस सौ बावन से 13 मई उन्नीस सौ बासठ तक ये भारत के पहले उपराष्ट्रपति रहे और उसके बाद 13 मई उन्नीस सौ बासठ से 13 मई उन्नीस सौ सड़सठ तक ये भारत के दूसरे राष्ट्रपति रहे।
अब इन्हें कौन-कौन से अवार्ड्स मिले हैं वो देखते हैं। नोबेल प्राइज मिला है लिटरेचर में, 5 बार ये नॉमिनेट हुए हैं इसके लिए। नोबेल पीस प्राइज 11 बार नॉमिनेट हुए हैं। India's highest civilian award Bharat Ratna से इन्हें सम्मानित किया गया है उन्नीस सौ चौवन में। ब्रिटिश ऑर्डर ऑफ मेरिट उन्नीस में अवार्ड मिला। टेम्पल्टन प्राइज अवार्ड 1975 में मिला। और इसमें जितना अमाउंट इन्हें मिला उस अमाउंट को इन्होंने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को दे दिया। और यह प्राइज इनके मरने के कुछ महीने पहले ही इन्हें मिला था। इनकी मृत्यु 17 अप्रैल 1975 को छियासी साल की उम्र में मद्रास तमिलनाडु में हुई। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी ने डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी के बारे में कहा कि he has served his country in many capacities, but above all he is a great teacher from whom all of us have learned much and will continue to learn. It is India's peculiar privilege to have a great philosopher, a great educationist and a great humanist as her president. उन्होंने कहा कि डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी ने अपनी क्षमताओं से देश की कई प्रकार से सेवा की है, लेकिन उससे भी ऊपर वे एक महान शिक्षक हैं और जिनसे हमने बहुत कुछ सीखा है और अभी भी सीख रहे हैं। यह भारत के लोगों का सौभाग्य है कि वे एक महान दार्शनिक, एक महान शिक्षक और एक महान मानवतावादी को भारत के राष्ट्रपति के रूप में पाया है। डॉक्टर Sarvepalli Radhakrishnan जी का टीचर्स के बारे में क्या कहना है? उन्होंने कहा कि teachers should be the best minds in the country. सभी शिक्षकों के लिए दो लाइन। आपने हमें लिखना पढ़ना और बोलना सिखाया है, आपने हमें लिखना पढ़ना और बोलना सिखाया है, आपने हमें गिर के उठना और संभलना सिखाया है, आपने हमें मंजिलों का रास्ता दिखाया है, आपने ही तो हमें सफल बनाया है। सभी शिक्षकों को मेरा सादर प्रणाम। Happy Teacher's Day, शिक्षक दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं।